आईपीसी बोले तो इंडियन पिनल कोड 1860 फर्स्ट पार्ट में हमने आईपीसी की हिस्ट्री को कवर किया है उसका लिंक तीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है आईपीसी वीडियो लेक्षर नबर वन हिस्ट्री है अगर इसको याद करना है तो आईपीसी मैं हूँ जी हाँ आप समझेए आप आईपीसी है यही ट्रिक है 23 चप्टर 511 सेक्शन को याद करने हूँ हम पहले भी इंडियन क्रिमिनल कोट सिस्टम को समझ चुकी है लेकिन एक बार रिवाइज करने में कोई हर्ज नहीं है हमारा इंडियन क्रिमिनल कोट सिस्टम जो है वे procedure law और substantive law का mixture है इन दोनों का combination है procedure law को executive law भी कहा जाता है procedure law है criminal procedure code 1973 civil procedure code evidence act और substantive law है Indian penal code industrial dispute act, maternity benefit act, transfer of property act, contract act यह सब substantive law है जो हमें हमारे rights और liabilities के बारे में बताते हैं और अगर हमारा rights कोई मार लेता है तो उसकी remedy क्या है यह भी बताया जाता है लेकिन इस सब को लागू कैसे किया जाएगा how to implement it यह procedure law बताता है इसलिए हमारा criminal code system जो है इन दोनों का mixture है अब question mind में आता है कि क्या कोई ऐसा law है जो procedure law substantive law दोनों हो जी हाँ Hindu Marriage Act 1961 यह mixture of both है इसमें rights and liabilities बताई गई है और आपका अगर right मारा जाता है तो उसकी क्या remedy है यह तो बताया ही है साथ में procedure भी बताया है कि अगर आप Indian criminal code system के answer को attempt कर रहे हैं तो Terence Morrisky's definition को जरू लिखना वो कहते थे कि crime is what society says is crime by establishing that an act is violation of the criminal law without law there can be no crime at all although there may be moral indignation which results in law being enacted what are the elements of crime इसको भी आप पढ़ चुकी हैं लेकिन J.L.L.C.S. style में एक बार फिर cover कर लेते हैं जो elements of crime है इसको हम पीमार कहेंगे क्यूं? क्यूंके crime करने के लिए पहली चीज़ चाहिएं person मतलब किसी इनसान का होना second चीज़ है mensoria मतलब criminal intent या intention to commit a crime जो अपराद करने का इरादा रखता है third है act definitely कुछ किया जाएगा तो ही crime बनेगा और fourth element है result बन गया नहां हमारा trick P-M-A-R तो किसी भी crime को करने के लिए उसके elements पूरे होने जरूरी है person, mensoria, act और result का P-M-A-R का पिमार elements of crime को समझने के बाद इसके exceptions को समझना बहुत जरूरी है इससे आपकी IPC के study को बहुत strong base मिल जाएगा exceptions to criminal liability को याद करने का trick बिलकुल connected है VJ Supreme Court of India में इसमें अपराद एक ने किया हो लेकिन उसका responsible जिम्मेदार दूसरा होता है एक्जामपल के तोर पे IPC का section 154, 155 और 156 वाइकरिस liability का एक्जामपल आप डेली देखती है जो shop पर salesman बेशता है उसका जिम्मेदार shop का owner मालिक होता है second exception है joint liability इसमें अपराद की भागेदारी मनी जाती है तो सजावी definitely बराबर की होगी jointly होगी एक्जामपल के तोर पे IPC के section 34, 120B, 149, 395 और section 402 third exception है strict liability इसमें अपराद करने वाले का इरादा हो या ना हो ये नहीं देखा जाएगा उसके उपर strictly applicable होगा के आप जिम्मेदार है एक्जामपल के तोर पे IPC के section 494, 268, 363, 362, 376 और contempt of lawful authority of public servant का पूरा का पूरा chapter 10 fourth exception है constructive liability ये भी joint liability की तरह होता है लेकिन joint liability में दोनों व्यक्ति एक जगा पे थे यहाँ पर अगर एक व्यक्ति उस स्थान पर मौझूद ना भी हो जहाँ पराद हुआ है तो भी वो liable होगा because of common intention मतलब दोनों जने एक ही इरादा रखते थे example के तोर पे IPC की section 34, 109, 149, 396 और 460 fifth exception आती है incohade liability मतलब incomplete liability भी कैसकते हैं क्यूंके अपराद अधूरा छोड़ दिया गया हो complete ना किया गया हो इसकी example है IPC की section 399, 400, 401 and 402 VJSCI पाँचो complete हो गए VJ Supreme Court of India में trick word मत भूलना इसको एक और तरीके से revise करते हैं why Chris liability जो है वो किसी और के साथ connected है connected other joint liability है तो connected together है strict liability है तो कोई excuse नहीं है they are connected forever constructive liability है तो भी चाहे वे दूर है away but connected and last one incohade liability connected तो हो गया था लेकिन error आ गया तो connected error क्यूंके crime complete नहीं हुआ था मैं चाहता हूँ के Jay Law Classes Channel देखने वालों का IPC जो है वे इंडिया में सबसे बेस्ट तरीके से उनको समझ में आए और वे IPC के export कहलाएं इसलिए elements of crime और उसके exception को समझना बहुत ज़रूरी है elements of crime PMR से बनता है मतलब अगर ये होगा तो ही वे crime पूरा माना जाएगा PMR P मतलब person M मतलब motive A मतलब act और R मतलब result इसमें से कुछ भी एक missing हो तो उसको exceptions की category में डाला जाता है अब हम इसको और अच्छे तरीके से समझते हैं कि इनको exceptions क्यूं कहा जाता है Vicarious Liability इसमें person नहीं है किसी और ने अपराद किया है तो M A R आता है एक चीज मिसिंग है तो ये exception में आ गया Joint Liability इसमें तो 2% हो गए है इसलिए P मार नहीं बना चाहे इसमें motive, act और result था लेकिन P 2 होने के कारण P मार नहीं बनता है इसलिए ये भी exception में आ गया Strict Liability इसमें person है लेकिन motive नहीं है Act है, result है अब एक element missing है तो P मार नहीं हुआ इसलिए ये भी exception में आ गया Constructive Liability इसमें person है, motive है लेकिन act नहीं है लेकिन उसका result आ गया है One element is missing P मार नहीं हुआ इसलिए ये भी exception में आ गया Incoheadability Person है, motive है लेकिन act और result नहीं हुआ Element of crime missing है इसलिए ये भी exception में आ गया If you enjoyed this example तो एक comment जरूर करें There are four stages of crime अपराद की चार stages का trick है आई-पाव जब आई-फोन हो सकता है पाव मुवी हो सकती है तो trick आई-पावी हो सकता है ये चार चीज़े है Intention, Preparation, Attempt और Accomplishment इराद तयारी प्रयास और उसमें सफलता पाना इतना याद कर लिया तो भी बहुत है लेकिन मैं detail में जा रहा हूँ Intention की section है 121, 121, 124, 124A और 402 Preparation IPC के section 122, 126, 233 से लेके 235 तक 242, 243, 257, 259, 266, 276, 399, 474 इन सब में दी ही है और Attempt को IPC ने 307 से रेके 309 तक तो कवर किया है साथ में 326 B, 393, 398 और 511 The last one और Accomplishment बाकी के सारे section तो Accomplishment के बारे में ही है All मतलब सभी नहीं इन तीनों को छोड़के मतलब Intention, Preparation और Attempt इनके अलावा बाकी सारे section Accomplishment के है Hello, नमस्ते आदाफ, सस्याकाल I hope you are a joint studying law with me Especially Criminal Procedure Code 1973 अब IPC को भी cover कर लेती है किसी ने पुछा why जये law classes Ratification से मतलब रटने से Ordinary Student, Ordinary Advocate या Ordinary Judge भी बन सकते हैं लेकिन law को समझने से आप expert बन जाएंगे कोई भी position हो, expert student हो expert advocate हो, expert judge हो expert corporate law officer हो at least law को समझने से आप expert कहलाएंगे अपनी field की तो मेरे साथ बेरेक्ट को पढ़ लिया जाए समझ लिया जाए और expert बन लिया जाए Indian Penal Code को हिंदी में भारतिये दंड सहीता कहते हैं Indian Penal Code है ही अपराद और उससे संबंदित दंड के बारे में अब दंड कैसे दिया जाता है अगर आप magistrate हैं तो आप simple बोलेंगे के हम IPC को खोल के देख लेंगे वैसे examination hall में तो ये करनी सकते हैं तो उसके लिए ये जानना जरूरी है कि दंड अपराद किया है या अपराद करने का प्रयास किया है इन दोनों ही situation में दिया जाता है अब क्या दंड दिया जाए Exactly उस अपराद से संबंदित जो दंड IPC में मौझूद है उसकी accordingly दिया जाएगा अगर अपराद किया है और अगर अपराद करने का प्रयास किया है तो भई 50% off आपको मिल जाएगा क्योंकि आपने अपराद नहीं किया या असफल रहे या आपने इरादा छोड़ दिया या पकड़े गए तो ऐसी स्तिती में सजा की 50% off दे दी जाएगी विच मींज अगर अपराद करने पर 10 साल की सजा दी जाती है तो उसी अपराद का प्रयास करने पर 5 साल की सजा दी जाएगी हो गया ना 50% off किसी भी बुक को खोलने से पहले अगर उसके कंटेंस के बारे में हम इन्फॉर्मेशन ले ले लें और उस एक्षन से जो रिजल्ट निकले वे क्राइम होता है पीमार्ट ट्रिक हम पहले कवर कर चुके हैं 5 exceptions दिये हैं क्राइम के total 23 chapters और 511 sections है कुछ websites गलत information देती है कि 511 से जादा section है जो के गलत है बेरेक्ट के लिए www.lawrack.com पर depend करें जिसे मैं खुद update करता हूँ अगर law में कोई amendment हो या कोई new law act लगू हो www.lawrack.com टाइप करने पर ये website खुल जाएगी बेरेक्ट चेक करने के लिए बेरेक्ट ऑफ इंडिया पर click करें main act ऑफ इंडिया चेक करें क्योंके वोई students चेक करते हैं civil procedure code को click करोगे तो ये screen खुल जाएगी ये pdf का option है यहाँ पर कुछ brief explanation है pdf पर click करते ही आपका बेरेक्ट खुल जाएगा So I hope you will like lawrack.com website की खास बात ये है कि इसको advertisement free रखा गया है लेकिन maintenance के charges लगते हैं और हम कुछ donation भी करते हैं तो जो donate कर सकते हैं तो वो please जुरूर donate करें IPC के 23 chapter 511 sections को याद करने का trick आप अपने आपको IPC समझें female हैं तो भी आप अपने आपको IPC समझो और male हो तो चाहे लटक जाओ लेकिन अपने आपको IPC समझो भाई मैं IPC हूँ मेरी जिन्दगी के 23 भाग है मेरा पहला भाग मेरा introduction एक से पांच तक है मेरा जनम तो 6 October 1860 को हुआ था लेकिन चलना मैंने दो साल बाद happy new year वाले दिन किया था मतलब 1 January 1862 जैसे सबी को आदत हो थी है नाम का कारण पूछना के ये कैसा नाम है उसी तरीके से मुझे अपनी जिन्दगी के दूसरे भाग चक्रटू में ये बताना पड़ता है सधारन सपश्टी करण देके के मेरा नाम IPC क्यों है क्योंके मेरा introduction पांच तक था तो मेरा सधारन सपश्टी करण 6 से 15 के 52 पतों की तरह 52 ए तक है पहला तो मेरा नाम दूसरा मेरा नाम ऐसा क्यों है का सपश्टी करण देना फिर लोग पूछते है के मेरा काम क्या है तो भाई मेरा काम ही गल्द काम करने वालों को उसकी सजा के बारे में बताना इसलिए मेरी जिन्दगी का तीसरा चप्टर है of punishments मेरा सपश्टी करण 52 पे खतम हुआ था तो obviously 53 पर मेरे काम punishments के बारे में शुरू होता है और 75 तक चलता है देख ले ना ये वीडियो लेक्शर खतम होने तक आपको कितने सारे sections याद हो जाएंगे आप खुद हैरान हो जाएंगे तो मेरे introduction और explanation देने के बाद मेरा काम punishment देने को जानने के बाद मुझसे पूछा जाता है कि क्या मैं हर गल्द काम की सजा देता हूं तो चौती बात मेरी ये ही आती है कि भई नहीं कुछ अपराद होके भी अपराद नहीं होते हैं उनकी सजा नहीं दी जासती इसलिए मेरी जिन्दगी का चौता भाग है जर्नल एक्सेप्शन्स सधारन अपवाद 76 से लेके 106 तक ये बात सब जानते हैं कि कोई भी व्यक्ती अपरादी पैदा नहीं होता है उसको हलाद बना देते हैं कैसी हो सकता है तो पहली चीज जो हमने देखी कि इनसान के अपराद करने का सबसे बड़ा कारण उसको बहकाना है आज के दोर में बहकाने वाला काम बहुत ही असानी और तेजी से वाटसेप के मेसिज के थू हो जाता है मैं केवल वाटसेप को ब्लेम नहीं करूँगा फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिक टॉक और यूट्यूब पर भी भड़काने वाले मेसिजिस मिल जाते हैं हैं तो ये सोशल मीडिया लेकिन आज कल एंटी सोशल बने हुए हैं किसी भी अच्छे व्यक्ति को अपरादी बनाना बड़ा असान काम है बस सिंपली आप उसके इमोशन के साथ खेलें एक शरीफ इंसान अगर घर पे बैठा चाय भी पी रहा है तो अगर वैब पोस्ट ऐसा पढ़ता है कि उसका अल्ला भगवान जीजस या जो भी उसका सबसे बड़ा विश्वास हो भगवान में वैखत्रे में हैं तो गुसे के मारे उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है कि क्या सही है और गल्द और उसके लिए अपराद कर बैठता है दूसरी चीज उसका घर या उसका रिष्टेदार खत्रे में है ऐसा पढ़ने पर जानने पर या भढ़काने पर वै कोई भी अपराद करने को तयार हो जाता है अरे जिस उपर वाले ने दुनिया बनाई है वै खत्रे में क्या होगा तो मेरे साथ कसम खाएं किसी के भढ़कावे में ना आएं धारा 107 से 120 तक को अच्छी तरह से समझ जाएं और याद रखें ये चप्टर पांच आफ अबेटमेंट में है मैं IPC हूँ मेरे जिन्दगी का पांचवा हिस्सा आफ अबेटमेंट अपराद के बारे में बताया गया था लेकिन मेरे जिन्दगी में क्रिमिनल कॉंस्परिसी ना होने के कारण उसको बाद में 1913 में एड़ किया गया चप्टर 5A के नाम से किरिमिनल कॉंस्परिसी जो होती है वे दो से ज़धा व्यक्तियों दारा की जा सकती है मतलब अपराद करने के लिए दो से ज़धा व्यक्तियों की जरूरत पड़ती है सो आई होप आप इसको याद करेंगे कि 120A, 120B में अपरादिक शर्यंतर के बारे में बताया गया है इन सबी को डिटेल में हम वीडियो लेक्चर और जारी करके समझाएंगे फिलहाल कौन से चप्टर में, कौन से सेक्शन में क्या चीज़ आ रही है इसको याद कर लें आई होप अब आपको याद रहेगा कि अपरादिक शर्यंतर क्रिमिनल कॉंस्परेसी जो होती है चप्टर 5A, सेक्शन 120A, 120B में होता है क्रिमिनल कॉंस्परेसी से याद आया कि मैं एक देश भगत हूँ सेक्शन 121 से लेके 130 तक अपरादिक शर्यंतर क्रिमिनल कॉंस्परेसी जो मेरे जिन्दगी का 5A का हिस्सा है तो मेरे जिन्दगी का अगला हिस्सा 6 मेरे देश के बारे में है मेरे देश से मेरे देश की सेना के बारे में मेरे को याद आया तो मेरा जिन्दगी का सात्वा हिस्सा of offenses relating to the army, navy and air force सेना, नौ सेना, वायो सेना से संबंदित अपराधों के विशे में जो के section 131 से लेके 140 तक दिये गए है मैं IPC हूँ I hope ये trick याद हो गया होगा revise करें थोड़ा मेरी जिन्दगी के 23 हिस्से हैं जो के 23 चेप्टर के रूप में है मेरी जिन्दगी के पहले 5 हिस्से बड़े असान है इसलिए 5 A को याद जरूर करना जो के येस, बाद में एड़ किया गया था अपराधिक शडियंतर किर्मिनल कॉंस्परेसी धरा 120 A, धरा 120 B next chapter 6 जो के मेरे देश से संबंदित अपराध और उसके दंड के बारे में है IPC में स्टेट का मतलब यहां पर देश से ही है देश के बाद चप्टर 7 जो के देश की सेना के बारे में है Off Offences Against the Army, Indian Navy और Indian Air Force अब आता है चप्टर 8 Obviously देश, देश की सेना के बाद आता है देश की जनता के बारे में Offences Against Public Tranquility Section 141 से 160 तक देश, देश की सेना और देश की जनता के बाद चप्टर 9 में देश के लोक सेवक मतलब सरकारी अफसर या करमचारी के बारे में आता है Chapter 9 of Offences by or Relating to Public Servants लोक सेवकों दोवारा या उन से समबंदिद अपरादों के विश्ये में जोके Section 166 से 171 तक आती है एक चीज़ याद रखिए कि जो Section 161 से 165A है उसको हटा दिया गया है अब ये कवर होता है Prevention of Corruption Act 1988 से अरे बोर मत हो ना यही तो ट्रिक है याद करने का देश की सेना के बाद देश की जनता और देश की जनता से निकले हुए देश की लोक सेवक देश की लोक सेवक से याद आया कि देश की सेवा करने वाले हमारे नेता जिने देश की जनता चुनती है वैसे बड़ी हैरांगी वाली बात है जनता जिसको खुद वोट देके कुर्सी पे बिठाती है उसी के आगे हाथ जोड के अपने काम के लिए बिंती करती है थोड़ा सोचिए आपने उसको पांच साल के लिए नौकरी दी है ताके वैद देश की सेवा कर सके इलेक्शन को मैं अपनी जिन्दगी से भूल ही गया था इसलिए 9A एड करके इसको बनाया गया और इसको एड किया गया था 19-20 में मैं IPC हूँ और मेरी जिन्दगी का दस्वा हिस्सा कंटेम्ट है जी हाँ अगर देश का कोई भी नागरिक पुलिस या कोट के आदेश को मानने से मना कर देता है वो भी जान बूच कर तो उनको दंड देने का प्रधान अपरादी को सजा देने के लिए पुलिक को इनसाफ देने के लिए अगर पुलिक पुलिस के साथ या पुलिक कोट वालों के साथ एक और एक ग्यारा हो जाए मतलब सची बात बताए तो वो भी देश की तरक्की करने से कोई नहीं रोख सकता लेकिन जूटी गवाही देने वालों को जोटे सर्टिफिकेट या एफिडिविट देने वालों मैंने अपने जिन्गी के चेप्टर 11 में प्रबधान दिया है Of False Evidence and Offense Against Public Justice Under Section 191 to Section 229A सिक्का एक का हो या दो का उसके साथ कोई भी छेड़ छाड़ करना उसका वजन कम करना या नकली सिक्का बनाना या फिर किसी वी परकार की सरकारी स्टेंप को बना लेना या उसका यूज करना मिस्यूज करना बिना अथोरिटी के उनको सजा देने का चेप्टर 12 में प्रबधान दिया है Of Offenses Relating to Coin and Government Stemps Under Section 232 to Section 263A बाभा गुरुनानक देवजी की तेरा-तेरा बोल के सब कुछ देने के बावजुद प्रॉफिट में रहने पर बिजनसमेन को कम से कम ये तो सीखना चाहिए था कि हेरा-फेरी ना करें लेकिन हेरा-फेरी करने वाले बिजनसमेन के लिए जो नापतोन में हेरा-फेरी करते हैं मैंने अपनी जिन्दगी के चप्र देरा में इसका प्रबधान दिया है अब बात करते हैं देश के लोगों की उस सुरक्षा से जिसे फौज नहीं IPC रेगुलेट करता है जैसे के सेहत से खिलवार करने वालों को दंडित करना चाहे वो medical negligence हो sale of banned medicine हो या quarantine rule का तोड़ना हो या फिर खाने पीने की चीजों में मिलावट करने वालों को दंड देना हो उस सुरक्षा से जो के public place पे सरकस जैसी करतब करते दोरान खुद को या दूसरे को खतरों में डाल सकते हैं और उस सुरक्षा से जिसे work place पे नियम का पालन ना करने से खुद को या दूसरों को खतरे में डाल सकते हैं यहां तक कि decency ना maintain करने वालों को भी सजा देना इन सब बातों को मैंने अपनी जिन्दगी के chapter 14 में of offenses relating to the public health, safety, convenience, decency and moral में दिया है जिसे आप section 268 से 294A में cover कर सकते हैं वर्ल्ड की most developed nations अमेरिका और यॉरप हैं बस अमेरिका और यॉरप की तरह इंडिया भी 1947 में जब independence मिली थी तो secular country बनना चाहता था इसलिए इंडिया में हर religion का ध्यान रखा जाता है हिंदू religious majority हो या Muslim religious majority हो Christian minority हो या Sikh minority हो सबकी भावना का ध्यान रखना वरना मैं अपने जीवन का पंदरवा भाग मतलब चप्टर 15 में दंड दे सकता हूं दंड means punishment under section 295 to section 298 अब आप कहेंगे इतने सारे religious अच्छे नहीं होते करते हैं लेकिन मैं IPC सभी religious को equally treat करता हूं Religion इंसान को बहतर इंसान और इंसानियत सिखाता है वरना जिसकी लाठी उसकी भैस मतलब बलवान पहलवान इंसान कमजोड की मदद नहीं करेगा बलके उसको दबाएगा दुनिया में जगडा बना रहेगा हम professional होकर भी unprofessional ethics पर चलते रहेंगे एक इंसान दूसरे इंसान की मदद नहीं करेगा अपने मतलब के लिए उसका murder भी कर सकता है वह इतना गिर सकता है कि अपने जीवन साती को भी नहीं बक्षिका उसे भी चोट पहुचाएगा इसलिए chapter 15 of offenses relating to religion के बाद chapter 16 रखा गया है of offenses affecting the human body उन सब को सजा देने के लिए जो मानव शरीर पर प्रभाव डालने वाले अपरादों के विशे में दिया है वह है section 299 से लेके 377 तक let's revise the chapter 14 जिसमें decency और morale को maintain ना करने के लिए punishment है जिसे religion भी regulate करता है लेकिन अगर religion से related ही कोई अपराद करे तो definitely मेरे जीवन का next chapter 15 religion से related अपराद करने वालों को दंड देना है और जो अच्छा religious इंसान है वह किसी भी इंसान की जान या माल को खत्रा नहीं पहुचाएगा अगर वह किसी की जान को खत्रा पहुचाता है तो chapter 16 में उसको दंड देने का provision दिया है और अगर किसी की माल को नुकसान पहुचाता है तो chapter 17 उसको दंड देने का प्रबधान रखता है माल मीन्स प्रॉपर्टी इंमुवेबल हो तो घर और मुवेबल हो तो कार, पैसा, मुबाइल फोन और अगर किसी दूसरे के जान या माल को खत्रा पहुचाओगे तो दंड तो मिलेगा ही ना तो चेप्टर 17 डील करता है Off Offences Against Property संपत्ती के विरुद अपराद के विशे में, चोरी के विशे में, जिससे दंड दिया जाता है Section 378 से लेके 462 तक Chapter 17 Property से Related Crime और Punishment है तो Next Chapter 18 Chapter 17 से Connected है जी हाँ, Property को डॉकुमेंट्स में फौजरी टैंपरिंग करके अपना माल का ना हक जाता सकता है ना केवल Property किसी भी प्रकार का डॉकुमेंट को टैंपर कर अपना या किसी और को फाइदा या नुकसान पहुचाना तो उसको सजा देने के लिए Next Chapter है Chapter 18 Of Offences Relating to Documents and Property Marks दस्तावेजो और संपत्ती जिनों संबंदित अपराद हों के विशे में ये आता है under Section 463 to Section 489E Chapter 18 के Forgery और Tempering of Documents से मुझे याद आया जो Public है वै आपस में Contract करती है और Contract तोडने पर मुझे Dund Punishment देनी पड़ती है तो Chapter 19 is about Off the Criminal Breach of Contract of Service जब IPC बना था तो Section 490 से लेकि 492 तक थे लेकिन अब सिर्फ एक Section रह गया है Section 491 Contract से याद आया कि काफी Controversy होती है जब Marriage के Topic को As a Contract कहा जाता है वैसे होता तो Contract ही है आप आदिकाल से देख लें या Modern जमाना देखने शुरू से लेके अभी तक चलता आ रहा ये फोटोग्राफ्स नहीं शायद कुछ लोग बुरा मान जाएं Topic पे वापस आते हैं Contract के बाद मेरी जिन्दीखी का Chapter 20 Off Offences Relating to Marriage विवासंभदिद अपराद के विशे में जो आते हैं Section 493 से लेके 498 तक Chapter 20 Marriage से Related Offences से है लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि Husband इतना कुरूर हो सकता है या उसके रिष्टेदार इसलिए Chapter 20 A को बाद में एट किया गया मैं कोई फोटोग्राफ नहीं डालना चाता हूँ क्योंके मैं ऐसी चीज़ को देखना भी पसंद नहीं करता हूँ Chapter 20 A Deals with Cruality by Husband और Relatives of Husband इसको Section 498 A में डील किया गया है Most Controversal जिसकी सुरक्षा के लिए इसको बनाया गया था उसको तो शायद इसको इसको इस्तमाल करना भी नहीं आता है लेकिन इसका Miss Use करना बहुत लोगों को आता है Chapter 20 विवा संबद्धित अपराद से Related है Chapter 20 A Husband की क्रूरता संबद्धित Related है लेकिन कोई जान बुच के किसी को बदनाम करे तो Next Chapter है Chapter 21 Of Defamation मानहानी के विशे में जिसे कवर किया है Section 499 से लेके Section 502 तक Jealousy या खुद की कमजोरी बड़ा कारण होता है किसी को बदनाम करना या किसी की बेस्ती करना Insult करना High Level पर हो तो Chapter 22 उसी के लिए बना है Of Criminal Intimidation Insult and Annoyance जिसे कवर किया है Section 503 से लेके 510 तक अब आते हैं Last Chapter Chapter 23 पर अपराद की कोशिश करने को भी अपरादिक दंड मिलता है Off Attempts to Commit Offenses अपरादों को करने के प्रेतनों के विशे में जिसे कवर किया है 13.511 में अगर लेक्चर पसंद आया तो मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट बड़ों को रिस्पेक्ट करें छोटों को प्यार दें वरना सारी एजुकेशन हो जाई की बेकार प्रेतनों के विशे करें